नमस्कार दोस्तों, INFOVATIKA में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं 2020 के 2020 के days and theme October to December. Okay, days and theme 2020 के हमने तीन पार्ट में कवर कर रहे हैं। दो पार्ट हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, आज हमारा है पार्ट थर्ड, राइट। तो इस पार्ट में हम अक्टूबर टू दिसंबर तक के days and theme डिस्कस करेंगे जो इम्पोर्टेंट है। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए ताकि आगे की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें यहाँ फॉलो कर सकते हैं, बाकी अपडेट्स आपको यहाँ मिल जाएंगी और पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल से आप डाउनलोड कर सकते हैं। So let's start. October, October के days and theme हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट है International Day of the Older Person, first of October. International Day of the Older Person first of October को हम सेलिब्रेट करते हैं। यूनाइटेड नेशंस इसको सेलिब्रेट करता है और इम्पोर्टेंट ये है 2020 में कि यूएन की सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी है, राइट। और International Day of Older Persons की थर्टीएथ एनिवर्सरी है। थीम है इस बार की pandemics, do they, do they change how we address age and ageing, right. Next है, नेक्स्ट है International Day of Non Violence, second of October. Second of October को सबको पता है महात्मा गांधी जी का बर्थडे होता है, इसलिए हम इसी दिन International Day of Non Violence celebrate करते हैं। इस बार की थीम है shaping peace together, right. International Day of Non Violence, second of October. Next है World Teachers Day. World Teachers Day हो सकता है बहुत से लोग पहली बार सुन रहे हों, बहुत से लोगों को पता हो। तो वर्ल्ड टीचर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है fifth of October and National Teachers Day celebrate किया जाता है फिफ्थ ऑफ सितंबर। तो डेट सेम है, मंथ अलग अलग है। वर्ल्ड टीचर्स डे सेलिब्रेट करते हैं फिफ्थ ऑफ अक्टूबर। इस बार की थीम है teachers leading in crisis remaining the future. Okay, next है World Mental Health Day, tenth of October. Theme है mental health for all. Next है International Girl Child Day, eleventh of October. International Girl Child Day declare किया था यूनाइटेड नेशंस ने। ओके, इसको day of girl, International Day of Girl भी बोलते हैं या इंटरनेशनल डे ऑफ गर्ल या डेज और day of girls. Okay, first time, first time ये मनाया गया था 2012 में, इलेवेंथ अक्टूबर 2012, राइट। इस बार की थीम है my voice our equal future.
तो उसमें क्या है, यूनाइटेड नेशंस ने इसको डिक्लेयर किया है। थीम है my voice our equal nature and 2012 में ये फर्स्ट, फर्स्ट टाइम सेलिब्रेट किया गया था, तब से ये सेलिब्रेट किया जा रहा है। ओके, नेक्स्ट है international day for national disaster reduction thirteen of October. Theme है 2020 की it's all about governance. Next world standards day fourteen of October. Theme है protecting the planet with standards. Next है international day of rural women fifteenth of October. Theme है इसकी building rural women resilience in the wake of COVID nineteen. Next है world food day sixteenth of October. Theme है grow nourish sustain together. Next है United Nations day twenty fourth of October. Theme है reimagine rebalance restart recovering together for our shared humanity. Okay, UN की 2020 में सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी है, ये इम्पॉर्टेंट है। किसी भी एग्जाम में पूछ सकते हैं कि 2020 में यूएन की कौन सी एनिवर्सरी थी, तो सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी है, राइट। नेशनल यूनिटी डे, राष्ट्रीय एकता दिवस, इसको नेशनल यूनिटी डे और राष्ट्रीय एकता दिवस दोनों कहा जाता है। थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को इसको हम सेलिब्रेट करते हैं। बर्थ एनिवर्सरी होती है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की, ठीक है। 2014 से ये डे सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो फर्स्ट टाइम 2014 में इसको सेलिब्रेट किया गया था। ओके, नवंबर, अब हम नवंबर के डेज एंड थीम डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट है children's day fourteen of November. सबको पता है 14 नवंबर को चिल्ड्रंस डे सेलिब्रेट किया जाता है। नेहरू जी का की एनिवर्सरी होती है, बर्थडे होता है उस दिन जवाहरलाल नेहरू जी का, और इनको चाचा नेहरू भी बोलते हैं प्यार से, ठीक है। जो चिल्ड्रंस डे का सजेशन था कि इस दिन चिल्ड्रंस डे सेलिब्रेट किया जाए, वो सजेशन था वी के कृष्ण, सॉरी, वो सजेशन था वी के कृष्णा मेनन का, ठीक है। तो फिर इसको यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने अडॉप्ट कर लिया, राइट। तो सजेशन किसका था? वी के कृष्णा मेनन। मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि इनका फुल नेम क्या है। नेक्स्ट है international men's international men's day nineteen of November. Theme है better health for men and boys. Next है world fisheries day twenty first of November.
थीम है social responsibility in the fisheries value chain. ठीक है, इंडिया सेकंड मेजर प्रोड्यूसर है फिश का, सेकंड मेजर प्रोड्यूसर है और फोर्थ लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है फिश का। ठीक है, एंड जो इसकी जीडीपी का कंट्रीब्यूशन है वो one percent to India's GDP and over five percent to the agriculture GDP. ठीक है, अराउंड 28 मिलियन पीपल जो हैं वो फिशरीज़ में एम्प्लॉयड हैं, राइट, जिनका एम्प्लॉयमेंट फिशरीज सेक्टर में है। तो गवर्नमेंट ने, इंडियन गवर्नमेंट ने कुछ इनिशिएटिव लिए हैं फिशरीज़ एंड एक्वाकल्चर के लिए। तो उसमें है प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना एंड ब्लू रिवोल्यूशन, ये दो इनिशिएटिव गवर्नमेंट द्वारा लिए गए हैं। तो ये भी आपको याद रखना है। जो भी स्कीम्स हैं वो तो हमारे एग्जाम्स के लिए इम्पॉर्टेंट है। दिसंबर, अब हम दिसंबर की डेज एंड थीम डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट है world AIDS day, first of December. World AIDS day first December को हम सेलिब्रेट करते हैं। थीम है global solidarity shared responsibility. Next है world computer literacy day, second of December. Theme है literacy teaching and learning in the COVID nineteen crisis and beyond. World computer day, world computer literacy day launch किया था Indian computer company and IIT ने। ठीक है, इस ये फर्स्ट टाइम मनाया गया था 2001 में। 2001 से इसको हम सेलिब्रेट कर रहे हैं कंप्यूटर वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे को, राइट। नेक्स्ट है international day of abolition of slavery, second of December. इसको, इस डे को हम 1986 से सेलिब्रेट कर रहे हैं। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली इसको सेलिब्रेट करता है, right. National pollution control day, इस जो डिज़ास्टर हुआ था जिसमें बहुत लोगों की जान गई थी, उनके मेमोरी में ये डे सेलिब्रेट करते हैं। ये बहुत ही बिगेस्ट इंडस्ट्रियल डिजास्टर था। थीम है इसकी raise awareness about the importance of pollution control and educate people on how to prevent pollution. Theme थोड़ी लंबी है पर एक दो बार आप पढ़ेंगे तो लर्न हो जाएगी। ठीक है, तो सेकेंड ऑफ, इससे पहले भी जो हमारा डे था वो सेकेंड ऑफ दिसंबर में था, international day of abolition of slavery, and second national pollution control day भी second of December.
World soil day fifth of December. World soil day पाँच दिसंबर को हम हर साल सेलिब्रेट करते हैं। पाँच दिसंबर को बर्थडे होता है late H M king Bhumibol Adulyadej ji का, ठीक है, जो किंग है, किंग थे थाईलैंड के, और इन्होंने सॉइल के लिए बहुत सारे इनिशिएटिव लिए थे, इसलिए इनके बर्थडे वाले दिन हम वर्ल्ड सॉइल डे सेलिब्रेट करते हैं। तो इस बार की थीम है keep soil alive, protect soil biodiversity. Next है human right day tenth of December. Human right day दस दिसंबर को हम हर साल सेलिब्रेट करते हैं। ये 1948 से सेलिब्रेट किया जा रहा है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली इसको सेलिब्रेट करता है। कौन सेलिब्रेट करता है ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ, वो इम्पॉर्टेंट है क्योंकि क्वेश्चन के स्टैंडर्ड्स को बढ़ाने के लिए ये पूछा जा सकता है कि ये इस दिन ये डे कौन सेलिब्रेट करता है, राइट। तो यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली 1948 से इसको सेलिब्रेट किया जा रहा है, राइट। क्यों सेलिब्रेट करते हैं? फंडामेंटल जो भी ह्यूमन के फंड ह्यूमन राइट्स के लिए फंडामेंटल बने, बने हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए। तो थीम है recover better, stand up for human rights, right. Next है national energy conservation day fourteen of December. National energy conservation day fourteen December को हर साल हम सेलिब्रेट करते हैं और ये एग्जीक्यूट किया था, इस डे को एग्जीक्यूट किया था बीईई ने, bureau of energy efficiency BEE ने, और 2001 से 2001 से इस डे को सेलिब्रेट किया जा रहा है। किसान दिवस या national farmers day twenty third of December. किसान दिवस या नेशनल फार्मर्स डे कुछ भी इसको बोल सकते हैं। फार्मर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है तेईस दिसंबर को। बर्थडे होता है हमारे इंडिया के फिफ्थ जो प्राइम मिनिस्टर थे चौधरी चरण सिंह, इनके बर्थ एनिवर्सरी वाले दिन हम ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को किसान दिवस सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। ये फार्मर्स लीडर भी थे, ये फार्मर्स के लिए इन्होंने बहुत सारे इनिशिएटिव लिए, बहुत अच्छे अच्छे काम किए और बहुत कुछ ये सेलिब्रेट भी करते थे, ऑर्गेनाइज़ करते थे, प्रोग्राम्स को ऑर्गेनाइज़ करते थे, debate, seminar, quiz quiz competition, discussion, workshop, बहुत सारी चीज़ें ये फार्मर्स के लिए करते रहते थे, इसलिए इनको फार्मर्स लीडर भी बोला जाता है। तो किसान दिवस twenty third of December. Next है good governance day twenty fifth of December. Good governance day मनाते हैं, बर्थ एनिवर्सरी होती है अटल बिहारी वाजपेयी जी की और इस डे को 2014 से सेलिब्रेट किया जा रहा है। Good governance day twenty fifth of December. Okay, अभी कुछ डेज़ की थीम नहीं आई है जो अभी आगे सेलिब्रेट नहीं हुए हैं, जैसे twenty fifth December, twenty third December, ये सब अभी आगे आएंगे। तो जब भी ये इनकी थीम आएगी आपको मैं अपडेट कर दूंगी। आप या तो इंस्टा पे आप देख लीजिएगा, अपडेट हो जाएगा, या फिर टेलीग्राम चैनल पे इसका अपडेट मिल जाएगा। सो ये थे हमारे important days and theme. अगर कोई डे या थीम रह गया है जो इम्पोर्टेंट है, मुझसे रह गया है, तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। So okay, so thank you very much for watching this. Have a great day.